क्रिशिव विध्यक के खलाव शुक्रवार कुदेश भर में किसान संगठन और विपक्षी दलों ने प्रदर्शन किया मोधी सरकार के फैसले के खलाव सरक पर उतरे राजद ने भी क्रिशिबल के खलाव खला पोला और राची मेही राजभवन के सामने प्रदर्शन क्या प्रदेश अध्यक्ष अभेकुमार सेंग ने राज़त राची की सड़कों पर उत्रे और राजभवन के सामने जोड़दार प्रदर्शन क्या राज़त के प्रदेश अध्यक्ष अभेकुमार सेंग ने केंदर पर निशाना साते वे कहा कि इस बिल के कारण किसान, हताश, निरास और लाचार है उन्होंने कहा कि इस बिल ने अंदाताओं को तोड़ दिया है केंदर ने पहले हवाई जाहास को नीजी करन किया उसके बाद रेल बियसनल जैसे तमाम संस्थाओं को नीजी करन की ओड़ धके लिया अब मोदी सरगार क्रिशी छेतर को कॉर्परेट के हाथों बेचने का काम कर रही है देश के सभी पार्टियां, जेतनी भी पक्षी पार्टियां है इस बिल के खिलाब भारत बंद का योजना की है और सब लोग रेल रोको अभियान से लेकर के देख रहे हैं कि पंजाब में किसान लोग रेल के पठरी पर बैठने का काम करने का काम कर रही है तो पीश्ची तोर पे जो केंद्र में बैठी सरकार है वो पुझी पतियों के हाथों की कुट पतली है वो उचित मुल से उसको पहरूंग रहने का काम करने का योजना है पिसान को मारने का योजना है अर आजरास्त्री जन्ता दल के उसका समर्खन के लिए रोड पे उत्तुएं उस समय अध्यादेश लाये गया जिस समय तूरे तूरा बिस कोरोना के लिए परिशान था देश भी कोरोना के लिए परिशान था आपको ऐसी क्या जरूरत थी कि अध्या देश के माध्यम से आप ये देश पर खोब रहे है तानी अगर आपको कोई कानून ही लागू करना था तो आप इसको संसद में ले आए बहस कराए अगर आप किसान के घित के बारे में सोच रहे तो किसानों की बात सुरे है सब्रंग समचार के लिए राची से चितर इंजिन कुमार की रपोर्ट सिरामिक कोटिंग वर टेफलोन कोटिंग गाड़ियों की इंटिवियर सफाई आधुनिक मशीनों से करते हैं हम हम हैं कालराट तायस हमारी थलपकन और हनुमान मंदिर कोकर इस्थित सेंटरस पर अवश्य पधारें कालराट तायस 34 हज्जारी बाग रोड थलपकना राची नियर हनुमान मंदिर कोकर चोक राची